कोरोना के बढ़ते संक्रवन के दोरान जाप के मुखे संरक्षक पपू यादो लगतार लोगों के बीच घूम रहे हैं और इसी क्रम ने वे वेशाली की महुआ इसित कोविट केर अस्पताल का जैजा लेने पहुंचे यहां उन्होंने मरीज और उनके परिजनों से बात की प कि क्या हुआ था हुआ हम सरकार से सिर्फ इतना करेंगे मैं जो काम आपकी जिम्मेदारी है आपको करने की ज़ुरत है मैं आपको एहसास करा रहा हूं कि यह मौत सिर्फ आपके लापरवाई के कारण जनप्रतिनिदी के लापरवाई के कारण आपके सिस्टम के लापरवाई के कारण और सिस्टम के जिम्मेदार मुखमंत्री और प्रैमिनिस्टर होगी मेरे आँखों के सामने दो लास दिख लिया गी एक लास यहां जो डॉक्टर ने द था एक घंटा से वो चिला रही थी कोई डॉक्टर नहीं गया फ़िस्टाफ नहीं को नर्स नहीं वेंटिलेटर इन्होंने कहा धमचार है तीन है भेंटिलेटर का रूम बन था भेंटिलेटर उसमें है या खड़ाब है ऑक्षिजन लगभग नहीं के बड़ाबर था 400 बेड की बात यहां के जीला प्रशासन कहती है कि 400 बेड है जहां पर ऑक्सीजन ही नहीं है 50 भी ऑक्सीजन, 40 भी ऑक्सीजन नहीं हो